है तो बेसिकली आज कि हमारी classes में हम बात करेंगे आपके साथ करना चाहे एकर सकते हैं किस तरह की इसी चीट पे हम डिसकस करता है जैसे माले जिए की मेरे पास लिखना है मुझे आपर देखा होगा कि जो है जन्रली लोग जो लिखते हैं वह लिगते हैं कोई नंबर नहीं होता है ठीक है तो नहीं लगा सकती लेकिन है सिंगल लगाना लगाना क्या लगाना हूँ लगाएंगे उसके बाद हम यहां पर कोई भी नुम्मर से लिख जाएगा तो क्या हमें चेक पूपर कोई कैल्कुलेशन धोर ही करनी है हमें तो विजलाइज करना है न सब्सक्राइब को इस तरह से आपने लिखा तो असे लिखना है तो बार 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 हमें इसमें सिंगल को लिखा के लिखने की जरूरत नहीं है हम राइट क्लिक करेंगे और जाएंगे फॉर्मेट सेल में और फॉर्मेट सेल में आने के बाद यहां आपको दिक रहा होगा टेक्स्ट इस text को select करके ok करते हैं अब यहाँ पे हम कोई भी number लिखेंगे तो ओ text ही होगा बिना inverted comma के यहाँ तक यह भी formula हम लगाते हैं तो formula लग तो जाएगा but perform नहीं करेगा formula लग जाएगा but perform नहीं करेगा यह तो बात हुई जब आप type करो लेकिन किसी ने check number आपको already भेज दिया है और उसने कताई zero का ख्याल नहीं रखा हो ठीक है सर्थ अब आपको इसमें zero maintain करता है तो बैंक को आपको इसकी print out निकाल के भेज नहीं है तो बैंक को zero के साथ चाहिए six digit maintain चाहिए तो इसको select करेंगे और जाएंगे custom पे तस्टम पे जाएंगे और यहां six time zero one, two, three, four, five, six six time zero लिखके enterprise कर दिया तो आप यहां देख सकते हैं यह zero maintain हो गया और zero दिकरा है और यहां पे आपका number text भी नहीं हुआ ठीक है number number है क्योंकि कोई भी formatting original value को change नहीं करता है just visual को change करता है ओके यहां पे देखे actually में यह है six three two one क्या है six three two one बट दिख रहा है zero zero six three two one तेकि ध्यान देखिए it just visualization के लिए है किसके लिए है visualization के लिए अब किसी ने actual में आपको single code लगा हुआ 0000 three two five लिखे बेज़ दिया अब बैसको left कर देता हूँ अब देखने में तो नहीं की जाशा लग रहा है रहा है रहा है लेकिसे इफ फर्मूला हो गया वी लूक अप हो गया ऐसे चीज़ों में यह आपका इक्वल नहीं होगा क्यों क्योंकि यह हमारा 00325 नहीं है सिर्फ 325 बट यह 00325 लेकिस जब आपको ऐसा कुछ करना हो कि नहीं नहीं मुझे वी लूक अप लगाना है तो आप जो कस्टम फॉर्मेटिंग पी अपलाई किये है उन ना करके उसके बगल वाले कॉलन में आप लगा है टेक्स्ट नाम का फॉर्मूला कैसे लगाते है इकल प्रेस करते हैं ती एकस्ट टेक्स्ट और अस्क्लिक कर लीजिए अपना चेक नंबर को और इन्वर्ट वाहं में जो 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 टालने के बाद देखिये आप जो नंबर आया है अब दोनों आपस में ब्राव अब शुरु आ गया दुरों ब्राबर है आपस में तो आप कस्टम फर्मेंटिंग इस्तमाल करें लेकिन उसके अंदर और कस्टम फर्मेंटिंग बाला ही लगेगा अब कुछ और इसमागे बढ़ते हैं जैसे कि मुझे यहां मुवाइल नंबर में मैं प्लस नाइन वन के साथ लिखना चाहिए तो प्राब्लम है कि हमने ऐसे लिख दिया तो कुछ इस तरह के चलाएगा साइंटिफिक फॉर्मेट पर मुझे प्लस नाइन वन चाहिए ही चाहिए तो आप क्या करें कस्टम पे जाए और यहां प्लस नाइन वन और यहां पर वान टू त्री फॉर फाइव सेख सेवर एट नाइन तो जोड़ी ने टेन टाइम जास एक टाइम भी देगा होगी है सर अब मैं कोई भी नंबर लिखूंगा अपने आप प्लस नाइन वन लगा हुआ ठीक है कि उस्कत से मालुसमा सब्सक्राइबी सेपरेत यहां हम कस्टम में और यहां देखते हैं रिक हाँ ठीन चीरो टैस अगें तीन जी जीरो डैस अगें तीन जीरो डैस अगें तीन 1 कि अ outta अब यहां पर हम अपना 9 जितका आईडी दाल नेखा आपने अब आप अब यहां पर हम एक्काउंट नंबर भी लिखना चाहिए वर्ट प्रब्लम में है कि जब भी कोई नंबर आप दिखते हैं तो टेल एलेवन डिजित तक आपको क्लियर दिखता है लेकि इसी को अगर हम कर देते हैं टेल डिजिट तो यह हो जाता है साइडिक को अगरेगा यहां में कुछ नहीं करना है कस्टम पर जाईए और एक जीरो यह आपका नंबर दिखने लगें तक दिखेगा फिप्टीन डिजिट था एकस्टम में क्या है कि को भी नंबर 15 डिजिट तर असे कर लेता है एक्जन नंबर नेकि 15 डिजिट के बाएट जैसी नंबर डालते है और नंबर zero में करना होता है छिसे मिलेए जैव आला सब्सक्राइब करते जीरो हो गया है कि आप अपने एक्सल में एक्सल में का जो लिमिटेशन है और सिक्स्टीन डिजर्ट से ज्यादा का नहीं कि तीक है ओके सब्सक्राइब कोई भी नंबर को हां फिफ्टीन डिजित तक ही कर सकते है कि अगर आपके पास कोई ऐसा नंबर है इसकी कैल्कुलेशन नहीं करनी है तो फिर सिंगल कोड लगा के आप वत्तीस हजाद साथ सो संसर्ट तक लिख सकते हैं बड़े कैल्कुलेट नहीं होगा अगर आपने गल्तिस इसको कैल्कुलेट कर दिया तो फिर वो पंदरह इस ज्यादा के नंबर को हमेशा टेक्स्ट फॉर्मेट में लिखिए गए नंबर फॉर्मेट में नहीं इठीक है तेक्षी और तो यह और इसी कर रहे हैं इसा और ध्यान लिखेगा अब बहूसा लोग से इंट्री करते हैं किसी पार दबला मॉवाइल होता है मॉवाइल न लेकिन अगर आगे सिंगल कोड ना लगाते हैं तो यह हो जाएगा आपका कुछ इस तरह से मतलब ऊपर देखिए 15 डिजिट के बाद सारे जिरो कर दिए है इसलिए जब ऐसा कुछ हो सिंगल कोड में लिखे जा दूसरा त्रीका है कि दैस लगा दे या फिर स्पेस दे फिर कॉमा फिर इस पर आप स्पेस के अब आप लिखेंगे तो फिर हो नंबर दिखेंगा हौः टेक्स बन जाएगा फिर नंबरी जिखेंगा कि क्लिए रहे हैं ओके हार अब चलिए बात करते हैं यहां पर हमने हैस और कई बात जीओ का यूज किया है क्या फंडाय दो जैसे मैंने आपने 1500 टाइप पर मुझे 1500 नहीं मुझे MRP 1500 चाहिए MRP 1500 पर प्रब्लम क्या है कि अगर ऐसा करता हूं तो हम इसके ऊपर किसी तरह की कैल्कुलेशन ना कर सकते हैं तो कि एक टैक्स हो गया अब मैं देखाना तो चाहता हूं MRP 1500 लेकी रखना नंबर चाहता हूं ताकि इसके उपर इसली से कैल्कुलेशन कर सकते हैं तो यहां पर हम जाते हैं अपने कस्टम अब किसी भी नंबर के आग या पीछे कुछ लगान चाहते हैं तो सिंपल इंवर्टेट कॉमा में देंगे MRP या जो भी लिखना चाहते हैं इनवर्टे कॉमा के बीच में जो टेक्स लिखना चाहें वो टेक्स का यूज कर सकते हैं लेकिन इसका अगर ध्यान रखें अगर मैंने यहां पें कर दिया जीरो तभी दिखेगा आपका नंबर नहीं दिखेगा तो आपको नंबर को शो करना है तो पेस्ट के बाद या पहले जीरो या हैस देना होगा जीरो हैस में कोई दिक्कत नहीं है और सब दे सकते हैं लेकिन इसमें एक दिक्कत होती है कब दिख्कत होती है कि मैं डबल जिरो हम कर देते हैं अब डबल जिरो कर दिए त्रिपल जिरो कर दीजिए अब क्या होगा कि 1500 पर कोई फर्क्ट ही पड़ेगा 100 पर लेकि जैसे मैं 5 लिखूंगा यह देखिए 005 क्योंकि हमने तो इसने तीन दिजिट दिया था इसने उसने तीन डिजिट को मेंटेन किया क्या किया इसके अब है करते हैं तो है सब्सक्राइब दस है दे उससे कोई फर्क नहीं पढ़ने वाद है तो प्रिफिक्स सफिक्स के मतलब यह हुआ जैसे मान लीजे मुझे 1500 आरेस लिखना है लास्ट तो अब लास्ट लिखना है तो आप क्या करेंगे कस्तम पर आप जीरो या हैस के बाद आर इस जो लगाना है वह आप लगाए तो जीरो और हैस से नमबर शो होगा और जीयो और हैस फैले शीरो पहले उस से पहले कोई टेक्स देंगे तो पहले दिखेगा बात देंगे तो बात में दिखेगा सिंपल कि एक पर इख लेकि बीट में करना हो तो जैसे में पास क्रिट कार्ट नंबर है अब क्रिट कार्ट नंबर में बैंक जो मुझे तरह से बेजने के लिए को कि हमारे पास कस्टमर की आठ डिजिट की कर नबर होते हैं अब मुझे क्या करना है कि मैं टाइप करू 45214874 बीच में वह 8x लग जाए तो ऐसा हम कर सकते हैं हम जाएंगे कस्टम में यहां लिखेंगे 0000 उसके बाद इनवर्टिट कॉमा में देंगे एक्स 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 चार बार एक्स स्पेश अगें चार अवार एक्स और फिर यहां पे हम अपना जो नंबर है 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 घगा सब्सक्राइब कर तो अब इसमें बात करते हैं थाउजन सेपरेटर का मैंने आपलिखा 25 सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो इसके लिए हम कस्तम पर जाते हैं और जाने के बाद यहां हम एक हैस लेते हैं और एक कॉमा लेते हैं स्पेस इसमें मत दिजेगा उसके बाद यहां पर इन्वर्टेट कॉमा में के लिख दिया और जैसे हम यहां पर ओके करेंगे यह देखें यहां 25 थाउजन है पर 25 के दिखेंगा अगर मैं इसमें 1000 एड करना है तो देखें 26 हो जाए ठीक है सब्सक्राइब करता है ठीक है सब्सक्राइब करता है अच्छा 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 जीरो क्या करता है इसलिए अगर आप ऐसा ना करेंगे तो 25 के दिखाएगा ना अच्छा अच्छा लगाते हैं तो थाउजन में राउंड अप हो जाता है तो पचीस जा रहे हैं तो पचीस हो रहे है अच्छा और अजीब है यह तो क्या होता है तो आजम रिपोर्ट बनाते हैं इसका अच्छा खासा यूज आजर आप इसको अपना हल्केर देखाता हूं कि यह देखिए एक सो एक यारा के दिख रहा है अब माल इसको हम जनर्रल फॉर्मेट में कर दें तो कुछ इस तरह के नंबर आप इसको हम भीज रहे हैं अब सारे के सारे मैट से नहीं होंगे ना वह कंप्यर करने में दिक्कत हो जाएगी ना सब इस तरह से नंबर में कि दिक्कत हो जाएगा कि तो इसको थावचल में कर दिये तो इसली देख पा रहे है कि एक सब्सक्राइब सब्सक्राइब होता तो समझने में दिक्कत होती किने सर दूसरा चार्ट है आपका चार्ट के लिखा हुआ है पूरा लिखा रहा था तो यह क्या करता ओवराइज करता चार्ट करता तो इसलिए हम लोग इसका इस्तिमाल का ठीक है और इसमें आपको बिलियल में भी कर सकते हैं जैसे यहां पर हमने कुछ बड़ा नंबर लिखते हैं बड़ा नंबर यहां पर हम कर देते हैं यहां पर जीरो पॉइंट जीरो जीरो और डवल का तो यह देखिए आगया त्वेटी पॉइंट फॉर सिक्स अ बिलियर्ट चीक है तो सिंगल कॉर्णा कॉमा थाउजन होता है और डवल कॉमा बिलियर्ट में होता है देख सकते हैं ने आपर यहां पर एकाई दाहाई दाहाई सेंकरा अचार दस जान लाख दस लाख तरोर है तो सौ करोर है ना सौ लाग का एक टेरी मिलियन होता है ना विट्विवडियन हो जाए यूएस बेस्ट है इसाट है ठीक है अब बात करते है देट का तो जैसे कि आपने आपने आपर देट लिग दिया एक तो इसका सौ देट का फॉर्मिट का सौ पर होता है लगा दिया तो यहां से बहुत आएड़ चूज कर सकते हैं लेकि आपको तसलिए नहीं आपके पस अपना फॉर्मिट यह रहा दीडी मॉइवा कि अब यहां पर दिखेगा कि आपने एक बार दीडी डाला तो यह आ जाएगा यहां पर दिखेगा आपको यह उपर यहां दिखेगा पर दिखेगा एक बार दीडालोंगे तो वान टू त्री फॉर फाइव दो दो आएगा जिरोव फॉर फॉर फाइव इस तरह साहें अब यहां पे कॉमा लगा लिजिए डैस लगा लिजिए जो लगाना लगा मैंने आप पर वापस दीदी कर दिया पिस्लाइस महीना अभी सेम है तो यह जो आपको आपको यमग को इस तरह अपने हिसाब से और इसके ुद्ध न कर सकते हैं जैसे यह डेट है अब डेट के साथ में जो आपने आपने चार बार डी लिखते हैं राइट लेकिन मुझे इसके साथ टाइम भी आड़ करना है कि आवर्ली टाइम और मिन्टूस में टाइम भी हाँ पर आड़ हो गए अब अब और तरह है अब आज आए है इसके साथ टाइम भी चाहिए हाँ तो उसके लिए है जैसे मैंने नाओ का फॉर्मूला लगा रहे इस तरह से या आप क्या चाहते ओ आप चाहते हो कि पहले दे आया है यह प्रफिर आफ पहले टाइम आए है टाइम के लिए हुता है यह स्लाइस एम एम उसके बाद आप स्लाइस कर दिजए ठीक इस कि आप डाइस ऐ में पिर आप अप स्लाइस कुछ भी चरदिजिया अपनी इसाब से मैं तरह तो ट्छू बिए इसको टाइमिंग भी कर सकते हैं इसमें आप जब ख़री के तरह चलते नहीं जाता है कहीं पर डेट होता है ना तब डबल क्लिक कर दिया कहीं पर तो चेंज होता है तरह है था है थीग है है गरी की तरह नहीं चलेगा ठीक नहीं करेंगा उसिफ गरी का पूस चलेगा वागे चीज़ नहीं चलेए तो कि अगे बैंक और में कि सिंगल ऑपरेटर सिंगल एंड ऑपरेटर बतलब कि एक या दूश्टाप से ही आपका बैंक बुड़ा चल रहा है उसी तरह से आपका प्रिप्टी आपका एक से सब्डेटर एक बार में वह एक ही चीज को फोर्शिस करेंगा फंग्शन करेंगा और दूसरा है कि आपकों एक आर्टिकल पढ़ने के लिए दे रहा है उस आर्टिकल को पढ़ने कस्तम फोर्मेंटिंग को साथ स्रीयस लिजिएगा तो कि अच्छा का से इसका यूज होता है अब दिखाया ना तो थाउजन सेपरेटर का यूज हाँ ठीक है तो इसको एक ब ठीक है ना ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है बस इससे समझने लिए कि टेक्स्ट फॉर्मूला जो अड़ होता है इसे यहां पर एक्चंपल और दिखा रहा हूं जैसे कि मेरे पास किसी का ओवर्टाइम गनेक्टेड है कि 37 मिनार्ट तो 37 गंडे 20 सेक्ड ये किसी का ओव है 37 तो नहीं है कि या अब इसको 37 के से अलग करेंगे तो कि मान लिचे कि 37 गंटे को मान लिचे को 200 रुपे पौर गंटा देना है तो अब इस इसको अगम मुल्टिप्लाई आप कोड देते हैं तो रिजर्ट तो रही आएगा तो घरबर आगे रिजर्ट पर रहा है तो यह बाइब ट्वें आपका 200 चॉप्तर सुर्पे उसको वर टाइम बनना है ना तो मुझे जो टाइम है इसमें से 37 स्कोर अलग करना एक्सल में क्या होता है कि 24 आउट इक्वल टू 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 वन दे तब देखेंगे कि यहां पर लिख है यहां पर दिख रहा है सब तो इसके लिए हम टेक्स्ट और इसमें हम इन्वर्टेर को में स्क्राइर राइगेट में लिखते हैं एच तो क्या करता है कि आवर को अलग कर देता है इन दा नंबर जहां आप इजिली इस को बल्टिप्लाइग कर जब्सक्तर टू अंडेर्ट सो और रिजर्ट लासे है ठीक है ओके एक कस्टन दो में टिंग बाट है कि मिनट में हमें जो है हमें जो है दस रुपे और दस रुपे प्रॉस्ट पर तू मिनट्स का देना था ठीक है ठीक है तो यह वी आपको अब इसको जगावत में एम कर देते हैं तो हो जाता है था चौबिस हो गिया अब इसको जो है डिवाइड बाइड वाइड टू कर दिए और मल्टिप्लाइब बाइड टेंट लिए रिजल टागे तेजार आजार दो सो फिए ठीक है जो इसकी ने आर्टिकल भेजा है उसक अब बाइड बाइड पाने कर दे दो है उसकी ने कर दो किवाज दो टीजार टाव ह।